गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. Monkeypox virus कहाँ से आया और क्या है ये, इसको आज साइंटिफिकली एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। ये बात सही है कि monkeypox जो वायरस है या इलनेस है, आज की तारीख में कुछ स्टेट्स में स्केयर पैदा की हुई है। ये आया कहाँ से वायरस, इसको जरा समझने की कोशिश करिए। आज की तारीख में बहुत सारे कंट्रीज में आइडेंटिफाई हुआ, यूनाइटेड किंगडम में आइडेंटिफाई हुआ, इंडिया की बहुत सारी स्टेट्स में आइडेंटिफाई हुआ कि यहाँ monkeypox virus का इंफेक्शन है और ये ग्रेजुअली इनका जो नंबर है ये बढ़ता चला जा रहा है। अगर हम monkeypox को ध्यान से देखें, ये वायरल डिजीज है। ये जो वायरल डिजीज है monkeypox virus के चलते होती है। ये जो monkeypox virus है ये ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस का है और ये family of pox viridae family का है, जिस फैमिली से स्मॉल पॉक्स भी आता है। जो अगर हम ध्यान से देखें, जो इस फैमिली के अलग दूसरे जो पॉक्स वायरसेस हैं उनको ध्यान से देखिए, स्मॉल पॉक्स इसी ग्रुप से आता है, काउ पॉक्स इसी ग्रुप से आता है, हॉर्स पॉक्स उसी ग्रुप से आता है, एंड कैमल पॉक्स उसी ग्रुप से आता है। चिकन पॉक्स इस ग्रुप से नहीं आता है, मीजल्स इस ग्रुप से नहीं आता है। तो वास्तव में यह ग्रुप वो है जो स्मॉल पॉक्स लेके आता है। नाउ अगर हम ध्यान से देखें तो सिम्टम्स हैं monkeypox के, वो बहुत सारे स्मॉल पॉक्स जैसे हैं, लेकिन जो स्मॉल पॉक्स है वो पूरी दुनिया में इरेडिकेटेड डिक्लेयर कर दिया गया था 1980 में। 1980 में डिक्लेयर हो गया था कि अब पूरी दुनिया में जो स्मॉल पॉक्स की बीमारी है वो खत्म हो चुकी है। लेकिन जो monkeypox है वो सबसे पहले ह्यूमन बीइंग में आइडेंटिफाई हुआ था 1970 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में। ये कांगो में 1970 में आइडेंटिफाई हुआ था, जबकि वहाँ स्मॉल पॉक्स उससे 2 साल पहले इरेडिकेट हो चुका था। इसका मतलब स्मॉल पॉक्स इरेडिकेट हुआ, उसके 2 साल बाद कांगो में पहली बार monkeypox का जो इंफेक्शन है वो सरफेस हुआ और देखा गया। अगर डब्ल्यू एच ओ के रिकॉर्ड्स को हम ध्यान से देखें तो 1970 के बाद बहुत सारे जो केसेस हैं वो रूरल रेन फॉरेस्ट रीजन्स जो कांगो बेसिन है उसमें दिखाई देते हैं। इसका मतलब है कि जो demographic demo I mean Democratic Republic of Congo है उसके जो रेन एरिया है, रेन फॉरेस्ट एरिया है, इन रूरल एरियाज है, वहाँ पर जो monkeypox का इंफेक्शन है वैसा ही एंडेमिक है जैसे हमारे, हमारे यहाँ मलेरिया है या हमारे यहाँ डेंगू है या एट टाइम्स में ट्यूबरक्लोसिस है। तो जैसे ये डिजीजेस एंडेमिक हैं हमारे यहाँ, ऐसे ही जो monkeypox virus है कांगो में एंडेमिक वायरस के रूप में है।
नाउ जो monkeypox virus है सबसे पहले कहां आइडेंटिफाई हुआ? सबसे पहले आइडेंटिफाई हुआ था ये 1958 में इन सम मंकीज जो रखे गए थे Serum Institute in the Copenhagen. और उन्नीस, 1966 जो monkeypox virus है वो जो उनका जो जू है, जो रॉटरडम जू है, उसमें आइडेंटिफाई हुआ था इन द मंकीज। और इसके बाद ऐसा देखा गया कि मंकीज में ये फैलता है। नाउ अगर इसको ध्यान से देखें कि जब वायरस आइसोलेट हुआ, इसको एनालाइज किया गया, तो ये सामने आया कि ये जो वायरस है वास्तव में जो स्मॉल पॉक्स फैमिली है उसी को लगभग बिलोंग करता है, which was identified way back in 1952। Now अगर आप ध्यान से देखें तो जो monkeypox virus है उसके दो डिस्टिंक्ट क्लेड्स हैं। जो दो डिस्टिंक्ट क्लेड्स हैं, एक क्लेड है जो कॉन्गो बेसिन से आता है और दूसरा क्लेड है जो वेस्ट अफ्रीका से आता है। तो these are Congo basin clade and West African clade. तो ये दो क्लेड हैं। क्लेड से क्या मतलब है? क्लेड से मतलब है कि ये उसी ग्रुप के ऑर्गेनिज्म हैं और जिनके एक ही एंसेस्टर है, मतलब एक एंसेस्टर है और उसकी फैमिली के पूरे हैं, तो वो सिंगल एंसेस्टर एंड उसका जो है क्लेड तैयार हो जाता है। तो now you have the Congo basin clade and you have the West African clade. अगर हम दोनों को ध्यान से देखें इन क्लेड्स को, तो जो जेनेटिक क्लेड्स जो मंकी वायरस का है जो कॉन्गो बेसिन से आता है, ये ज्यादा विरुलेंट है एंड ये ज्यादा ट्रांसमिसिबल है, ये सबसे ज्यादा फैलता है और सबसे ज्यादा खतरनाक है जो कॉन्गो से आया। नाउ अगर हम डेमोग्राफ, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो की बात करें तो मेजर जो आउटब्रेक हुआ था monkeypox virus का वाज इन 96 एंड 97। वहां ऑलमोस्ट अटैक जैसा आ गया था और यह बीमारी फैल गई थी। लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने बोला कि यह बात सही है कि अटैक रेट काफी ज्यादा थी, काफी पॉपुलेशन को जो monkeypox virus का इंफेक्शन हुआ, लेकिन जो केस फैटेलिटी रेट थी या जो जान जाने का खतरा था या मोर्टेलिटी थी वो काफी कम थी। तो जो फैटेलिटी है वो कम थी, लेकिन अटैक रेट ज्यादा थी, तो काफी लोगों को हो गया एंड ये फैल गया था। नाउ 2003 वाज द फर्स्ट टाइम कि जब, अ, monkeypox virus यूनाइटेड स्टेट्स में रिपोर्ट किया गया एंड ये अफ्रा, अफ्रीका के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि monkeypox virus बाहर देखा गया। इन नाइन, 2003 जो सीडीसी है उसने रिपोर्ट किया कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका वहां पर 47 कंफर्म केसेस थे इन 6 डिफरेंट स्टेट्स। तो ये यूनाइटेड स्टेट्स में कैसे आए? ये जो केसेस थे ऐसा देखा गया कि एक डॉग था जिसे प्रेरी डॉग कहते हैं, जो लोग इस डॉग के कंटेक्ट में आए उनको वास्तव में monkeypox virus हुआ। ये जो पेट हैं ये वास्तव में एक शिपमेंट था विच केम फ्रॉम ढाना, जो घाना, जो टेक्सास में आया, और ये जो प्रेरी डॉग्स हैं उसके आई मीन नेबरहुड में थे या उसके कांटेक्ट में थे, उसके चलते ये वायरस प्रेरी डॉग्स में पहुंचा और प्रेरी डॉग्स में पहुंचने के बाद ये ह्यूमन बींग्स को ट्रांसफर हो गया। और ऐसे 2003 में पहली बार यूनाइटेड स्टेट्स में 47 लोगों को ये इस तरह का वायरल इंफेक्शन हो गया। लेकिन इसके बाद ये जो इंफेक्शन है इजराइल में रिपोर्ट हुआ 2018, इसके बाद यूनाइटेड किंगडम में रिपोर्ट हुआ 2018, ये सिंगापुर में रिपोर्ट हुआ 2019। इन आज की तारीख में अगर हम ध्यान से देखें तो इंडिया की बहुत सारी स्टेट्स में monkeypox virus का जो इंफेक्शन है वो रिपोर्ट हो रहा है। इन माना यह जा रहा है कि मोस्ट ऑफ द इंफेक्शन जो इन कंट्रीज में आया है, इजराइल, यूके, सिंगापुर, वो हमेशा नाइजीरिया जिन लोगों ने ट्रेवल किया वहां से आया। इन पॉसिबली ये जो इस समय वेरिएंट आ रहा है या जो वायरस आ रहा है ये इन्हीं सब एरिया से है जो इंडिया में भी फैलता चला जा रहा है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि ये जो वायरस है ये उसी फैमिली से आता है जिसे स्मॉल पॉक्स होता था। इस वायरस का चिकन पॉक्स से कोई लेना देना नहीं है। ये जो वायरस है सबसे ज्यादा एंडेमिक है in the Democratic Republic of Congo. ये वहां पे पिछले करीब करीब 30-40 साल से एंडेमिक है, जैसे हमारे यहां मलेरिया है या हमारे यहां डेंगू वायरस है। और लेकिन 2003 में ये यूएस में भी आया। इन अब बहुत सारे कंट्रीज हैं दुनिया के जहां ये जो वायरस है ये धीरे-धीरे फैल रहा है एंड ये एक थ्रेट क्रिएट कर रहा है कि कहीं ये मेजर हेल्थ कंसर्न पैदा तो नहीं करेगा। अगर मंकी, monkeypox को समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.